है तो हुजाएं दुस्तो मेरा नाम है तुल और स्वागति आपका अपनी यूटूब चेनल अतुल क बजार पर दूस्तों यहां पर मिशेक्स और ऑप अप्रीगादेट यहां पर घ्रीज़ मैंने का बहुत बड़ा इक कंबड़ा अपडेट आने नोटिफिकेशन आपके पास तुरन से पहुच जाए तो चलिए दोस्तों वीडियो को फड़ा-फड़ से स्टार्ट करते हैं यहां पर दूस्तों अगर रियलमी 6 आपके पास होगा तो आपने देखो का बहुत सारे क्योंcek स्टार्ट करते तो यहां पर इसे फिक्स करने के लिए यहां पर यहां से फिक्स करने के लिए यहां पर wide angle में convert करते हो तो काफी ज़्यादा भी अच्छी फोटो यहाँ पे आने वाली है April महने के OTA update में साथ-साथ यहाँ पे image quality जो थी उसे भी यहाँ पे improve किया गया है zoom quality यहाँ पे काफी ज़्यादा improve किया गया है इस update के बाद April महने में जो update आएगा यहाँ पे अगर आप zoom करोगे तो काफी ज़्यादा आपको अच्छी quality वाली फोटो देखने को मिल जाएगी साथ-साथ कुछ issues थे Realme 6 में कभी-कभी यह issues आते थे जब आप rare camera से autofocus करते थे तो यहाँ पे कुछ issues आते थे इसे भी यहाँ पे fix किया गया है तो यह साथ जो issues है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं अभी जो है यहाँ पे B.17 है मेरे Realme 6 में तो यहाँ पे B.17 में जो हम यहाँ पे wide angle lens का use करते थे तो photo quality जो है आप देख सकते हो थोड़ी बहुत decrease यहाँ पे हो जाते थी तो इ Realme 6 और Realme 6 Pro के लिए यहाँ पे बहुत बड़ा एक camera update रोल आउट किया जा रहा है Apple के महने में तो जो Apple के महने में जो update रोल आउट किया जाएगा यहाँ पे आप देख सकते हो front HDR mode है इस type का आपको यहाँ पे quality देखने को मिलेगी जो left side वाली photo है वो new है और जो right side वाली है वो old है तो new quality आपको देख सकते हो आपडेट के बाद जो HDR mode है front का आपको कुछ इस type का देखने को मिल जाएगा basically realme 6 के जो camera है और 6 pro के उसमें काफी ज़्यादा यहाँ पे improvement किया जा रहा है इस April के OTA update में तो कुछ इस type के यहाँ पे आपको HDR front वाली quality देखने को मिल जाएगी ताती साथ यहाँ पे आप देख सकते हो front camera की clarity में भी यहाँ पे काफी ज़्यादा focus किया गया है देख सकते हो जो left side वाली photo वो new OTA update की है और जो right side वाली photo है वो यहाँ पे आपको old OTA update आने B.17 वाली है तो यहाँ पे जो new OTA update आएगा यहाँ पे आपको front camera में भी काफी ज़्यादा improvement देखने को मिल जाएगा यहाँ पे और भी कुछ Realme 6 Pro के लिए आने वाला है तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो rare wide angle camera है उसमें भी यहाँ पे clarity को improve किया गया है और यहाँ पे EIS का support आपको देखने को मिल जाएगा आप 4K वीडियो record कर सकते हो 30 IPS पे तो यह वाला जो update है काफी ज़्यादा important है Realme 6 Pro users के लिए और यहाँ पे आप देख सकते हो जो 64 megapixel वाला camera mode था उसे भी यहाँ पे clarity को काफी ज़्यादा optimize किया गया है तो काफी ज़्यादा बड़ा यहाँ पे update आपको देखने को मिलेगा Realme 6 और 6 Pro users के लिए after update यहाँ पे आप देख सकते हो wide angle camera की clarity कुछ इस type के आपको के wide angle वाली देखने को मिल जाएगी 64 megapixel का जो camera है उसमें भी यहाँ पे काफी ज़्यादा improvement आपको देखने को मिलते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो left side वाली है new OTA update में आपको कुछ इस type की 64 megapixel वाली photos देखने को मिलेगी काफी ज़्यादा camera को यहाँ पे improvement किया गया दोस्तों मैंने पहले भी वीडियो बना कि बता रहा था कि next ODA update आएका realme 6 और 6 pro में उसमें आपको यहाँ पे max video UIS stabilization का option देखने को मिल जाएगा साथ ही साथ यहाँ पे आपको front में भी night escape portrait का option देखने को मिल जाएगा अब बात कर लेते हैं उन devices की जिनको यहाँ पे front में slow motion वीडियो का option देखने को नहीं मिला है तो ऐसी बहुत सी devices हैं जिनको यहाँ पे old devices भी बोलू और new devices भी जिनको यहाँ पे front में slow motion वीडियो का option देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर जो एपरेल का OTA update आएगा उसमें camera update बहुत बड़ा camera update आने वाला है realme 6 और 6 pro के लिए और जो old devices नीडवाइस हैं उसमें भी यहाँ पे camera section में काफ़ी जदा improvement वाला update देखने को मिलने वाला है तो इस वीडियो दोस्तों इतना ही यह वीडियो अगर आपको पसंदाया होगा तो प्लीज से मेरे चनल को लाइक झाल